हेलो फ्रेंड्स, जय श्री महाकाल, जय रंजीत। साइंस के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मेरा नाम Ankit Binjwa। हम कवर कर रहे हैं फिजिक्स। फिजिक्स में हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो है हमारी जनरल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर। ठीक है, जनरल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर में हम प्रॉपर्टी देखते हुए कहां तक आ चुके हैं, आज सॉलिड पर आ चुके हैं। अब हम देखने वाले प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड। ठीक है, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि सॉलिड होता ही क्या है, है ना। सॉलिड कैसे सब्सटेंस होते हैं? सॉलिड एक टाइप से ऐसे सब्सटेंस होते हैं जिनका वॉल्यूम, ठीक है, उनका मास, वॉल्यूम, मास और उनका शेप सभी क्या होते हैं, फिक्स होते हैं। ये सभी होते हैं फिक्स, ये चेंज नहीं होते किसी भी कंडीशन में, ये चेंज नहीं होते। चेंज नहीं होने के पीछे मॉलिक्यूलर फोर्सेस होते हैं। ठीक है, मॉलिक्यूलर फोर्सेस होते हैं जो इसका शेप चेंज नहीं होने देते, वॉल्यूम को फिक्स रखते हैं। ठीक है, और अनकंप्रेसेबल भी होते हैं। सॉलिड्स क्या होते हैं, अनकंप्रेसेबल भी होते हैं। ठीक है, अब जो मॉलिक्यूलर फोर्स है, अब इसको हमने देखा था कोहेसिव फोर्स और एडहेसिव फोर्स, तो यहाँ पर कोहेसिव फोर्स की वैल्यू क्या होती है, अच्छी खासी होती है। कोहेसिव फोर्स की वैल्यू बहुत ज्यादा होती है, इसीलिए जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होते हैं वो भी क्या होते हैं, बहुत ज्यादा होते हैं। इसीलिए उनका शेप एंड साइज और volume and mass, shape size volume mass क्या हो जाता है, सब कुछ फिक्स होता है। ठीक है, तो ये हो जाते हैं हमारे क्या, सॉलिड्स। ठीक है, अब सॉलिड की प्रॉपर्टीज के बारे में यदि हम देखें तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ज्यादा है, इट मींस ये ब्रेक तो नहीं होगा। ठीक है, ब्रेक एक पर्टिकुलर लेवल पर होगा। ठीक है, प्लस ये विस्कोसिटी तो शो नहीं करेगा। ठीक है, ना तो फ्लूइड होगा किसी भी टाइप का, सॉलिड फ्लूइड्स नहीं होते। ठीक है, क्योंकि इनमें जो फ्लो होने की टेंडेंसी होती है वो नहीं होती। सेकंड कंडीशन हो जाती है, इसमें सरफेस टेंशन बहुत हाई होता है। ठीक है, सरफेस टेंशन, जो हमने सरफेस टेंशन देखा था तो सरफेस टेंशन की वैल्यू क्या होती है, बहुत ज्यादा होती है। जैसे ये मार्कर है, मार्कर की सरफेस का टेंशन क्या है, बहुत ज्यादा है, मतलब इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस अट्रैक्शन बहुत ज्यादा है। इट मींस मैं इसके अंदर कोई भी उंगली नहीं कर सकता हूं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा सरफेस टेंशन की वैल्यू ज्यादा होती है। विस्कोसिटी ये शो नहीं करते क्योंकि सरफेस टेंशन का ये बहुत ज्यादा, तो विस्कोसिटी शो ही नहीं करेंगे, तो विस्कोसिटी की प्रॉपर्टी ये शो नहीं करते। तो कौन सी प्रॉपर्टी ये शो करते हैं, तो हम यहां पर दो के कंपैरिजन में चलते हैं। सबसे पहली प्रॉपर्टी हो जाती है इसकी इलास्टिसिटी। सबसे पहली हो जाती है प्रॉपर्टी इलास्टिसिटी। ठीक है, अब इलास्टिसिटी के साथ में एक और चीज आती है प्लास्टिसिटी। ठीक है, इलास्टिसिटी एंड प्लास्टिसिटी। ठीक है, तो पहले हम इलास्टिसिटी के बारे में देख लेते हैं कि इलास्टिक मटेरियल, इलास्टिक मटेरियल, तो इलास्टिसिटी को हम टेस्ट करने के लिए हमारे पास फोर्स की रिक्वायरमेंट होनी चाहिए।
ठीक है, मतलब इसको हम क्या बोलते हैं, bending force. Bending force it means ऐसा फोर्स जो क्या कर दे, किसी भी मटेरियल को बेंड कर दे या फिर टिल्ट कर दे या फिर उसके ऊपर एक, अ, उसका शेप एंड साइज चेंज करने के लिए अप्लाइड जो फोर्स होता है, द फोर्स विच कंटेन, है ना, which contain tendency to change shape and size and the उसका शेप साइज और उसकी क्या कर, कर दे, उसका वॉल्यूम और अदर चीजों में चेंजेस कर दे, तो वो एक टाइप का फोर्स हमको रिक्वायर्ड होगा यहाँ पर, किस चीज के लिए, इलास्टिसिटी को शो करने के लिए, ठीक है। तो इलास्टिसिटी में सबसे पहले एक फोर्स है, तो फोर्स से क्या हो जाएगा, हम फोर्स से इसके ऊपर अप्लाई करेंगे तो हमको पता चलेगा कोई सा मटेरियल इलास्टिक कैसे है। जैसे सिंपल सा हम एक एग्जांपल लेके चलें तो सबसे बेस्ट एग्जांपल आपको दिखाई देता ही है रबर का, ठीक है, बेस्ट एग्जांपल आपको रबर का दिख रहा है, ठीक है। तो हमने इसके ऊपर दो अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई करें, तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई करें और जैसे ही फोर्स हम इसके ऊपर से रिमूव कर देते हैं तो वो अपनी पर्टिकुलर शेप में आ जाता है, ये प्राइमरी शेप में आ गया, ठीक है। तो हमने जैसे ही फोर्स अप्लाई करा तो अपने उसने अपना शेप चेंज करा, साइज चेंज करा, वॉल्यूम उसका फिक्स हो जाएगा, ठीक है। अब क्या कंडीशन क्या हो गई, जैसे हम इसका छोड़ देते हैं, दोनों फोर्सेस को रिमूव कर देते हैं, तो क्या हो जाता है, अपने प्राइमरी शेप में आ जाता है, ठीक है। तो जैसे ही हम इसके ऊपर फोर्स अप्लाई करते हैं तो कंडीशन क्या बनती है कि शेप चेंज हो जाता है, शेप चेंज हो जाता है। लेकिन जैसे ही हम फोर्स को क्या कर देते हैं, हटाते, तो अपनी प्राइमरी स्टेज पर आ जाता है, है ना, अपनी प्राइमरी कंडीशन में ये वापस रिटर्न आ जाता है। ऐसे मटेरियल जिन पर हम बेंडिंग फोर्स अप्लाई करते हैं तो देन बेंडिंग फोर्स अप्लाई करने के बाद देन वो अपनी शेप वापस गेन कर देता है जब हम फोर्स को रिमूव कर देते हैं, तो हम क्या बोलते हैं उसको, ऐसे मटेरियल को इलास्टिक मटेरियल बोलते हैं, ठीक है। जैसे ये भी सॉलिड था, एक, एक और एग्जांपल बता देता हूं, देख, जैसे ये देखिए एक रिफिल है, तो रिफिल को हम थोड़ा सा बेंडिंग फोर्स लगाया, बेंडिंग फोर्स से क्या हो गई, ये बेंड हो गई। देन हमने जैसे इसको रिमूव करा तो वो अपनी प्राइमरी शेप में वापस आ गई, वो अपनी प्राइमरी स्टेज में वापस आ गई। तो हम इसको जब भी फोर्स अप्लाई करते हैं तो ये प्रॉपर्टी क्या हो जाएगी इसकी, इलास्टिसिटी। लेकिन मैं इस मार्कर को बेंड नहीं कर पा रहा हूं, है ना, क्योंकि मार्कर क्या है, ज्यादा सॉलिड है, ठीक है। मतलब ये इलास्टिसिटी तो शो करेगा लेकिन बहुत कम अमाउंट में, हम इसको जितना प्रेशर लगाएंगे मतलब ये ब्रेक जल्दी हो जाएगा, ठीक है। तो हम दूसरी चीज की तरफ चलते हैं, है ना। फर्स्ट हो गया हमारा क्या, इलास्टिसिटी। दूसरा हो जाता है प्लास्टिसिटी। दूसरी कंडीशन किसकी है, प्लास्टिसिटी। प्लास्टिसिटी क्या हो जाएगा, यदि हम फोर्स, फोर्स इसके ऊपर अप्लाई करते हैं तो फोर्स अप्लाई करने के बाद वो क्या हो जाएगा, उसका शेप और साइज में चेंजेस होंगे, ठीक है। लेकिन ये जो चेंजेस हो जाते हैं ये परमानेंट।
ठीक है, जो चेंजेस होते हैं वो परमानेंट चेंजेस हो जाते हैं। इट मींस वो फोर्स अप्लाई करे तो वो अपना शेप चेंज करेंगे, साइज चेंज करेंगे, बट जैसे ही हमने उसको फोर्स को हटा लिया तो वो अपने पर्टिकुलर परमानेंट प्राइमरी शेप में वापस नहीं आ जाते, है ना। तो शेप एंड साइज जो चेंज होता है वो क्या होता है, परमानेंट होता है। जैसे सिंपल सा एग्जांपल हम बात करेंगे इस कड़क चाय का, ठीक है, इस कड़क चाय के गिलास का, तो हम जैसे ही हम इसको थोड़ा सा क्या करते हैं, बेंड करते हैं, तो क्या हो जाता है, ये ये पूरी तरीके से क्रश हो गया, तो इसका वॉल्यूम चेंज हो गया, जितना वॉल्यूम इसमें आना था उतना नहीं आएगा, ठीक है। तो ये अपने शेप में वापस आया, जैसे हम इसको शेप में वापस लेकर आ जाते, तो कंडीशन ये है कि जैसे ही हमने इसको दबाया तो क्या करा, एक फोर्स अप्लाई करा, देन जैसे ही हमने फोर्स को रिमूव कर दिया तो अपने पर्टिकुलर प्राइमरी शेप में ये नहीं आ पाया, ठीक है। तो ऐसे मटेरियल्स जिनके ऊपर फोर्स अप्लाई करने के बाद वो फोर्स का अगेंस्ट कोई भी एक्टिविटी नहीं करते, फोर्स के अगेंस्ट कोई भी एक्टिविटी नहीं करते, और जैसे ही यदि फोर्स के अगेंस्ट कोई एक्टिविटी नहीं करेंगे तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, प्लास्टिक मटेरियल में कन्वर्ट हो जाएंगे। किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, प्लास्टिक मटेरियल में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारी चीजें होती है, जैसे ग्लास हो जाता है, मिरर हो जाता है, ग्लास हो गया, मिरर हो गया, वैक्स, ठीक है। यदि एग्जाम्पल की बात करें तो ग्लास हो गया, मिरर हो गया, वैक्स हो गया, है ना। फिर उसके बाद सॉइल हो गई, मतलब गीली मिट्टी की बात करें हम, ठीक है, गीली मिट्टी हो गया, क्ले हो गया, तो उन पर यदि हम कोई फोर्स लगाएंगे तो वो कोई अपोज नहीं करेगी और डायरेक्ट बैंड हो जाएगी, ठीक है। तो वो कंडीशन कौन किसकी हो जाती है, प्लास्टिक मटेरियल्स की हो जाती है, ठीक है। तो वैसे ही हमारे पास दो कंडीशन आती है, पहला आ जाता है टोटल, टोटल इलास्टिक, ठीक है, पहली कंडीशन आ जाती है टोटल इलास्टिक। तो टोटल इलास्टिक, ठीक है, टोटल इलास्टिक इट मींस यदि कोई बार है, हमने उसके ऊपर एक फोर्स अप्लाई करा और उसको बेंड कर दिया यहां तक, ठीक है, तो देन वो अपने प्राइमरी शेप में वापस आ जाए, है ना। इस शेप में फर्स्ट कंडीशन में हमने फोर्स अप्लाई करा, सेकंड कंडीशन में हम फोर्स को रिमूव करा तो वो अपनी प्राइमरी स्टेट में वापस आ जाएगी। यदि प्राइमरी स्टेट में वापस आ जाती है तो हम इसको क्या बोल देंगे कि ये है टोटल प्लास्टिक मटेरियल। ये कैसा मटेरियल है, टोटल प्लास्टिक मटेरियल। जैसे हम इसकी बात करें तो हमने रिफिल के ऊपर एक फोर्स अप्लाई करा, ठीक है, रिफिल पर फोर्स अप्लाई करा तो हमने जैसे ही छोड़ा तो रिफिल थोड़ी सी तिरछी रह गई, अभी भी थोड़ा सा इसके अंदर बेंडिंग दिख रही है। जैसे हम इसको थोड़ी देर के लिए और मोड़ कर रखते तो क्या हुआ, क्योंकि ये प्लास्टिक मटेरियल है, देन अपने शेप को गेन करेगा, लेकिन टोटल गेन नहीं करता है, टोटल शेप को गेन नहीं कर रहा है, थोड़ा सा क्या आ रहा है, बेंडिंग आ रही है। इट मीन्स कंडीशन किसकी बन रही है कि ये टोटल प्लास्टिक नहीं है, है ना, टोटल प्लास्टिक इलास्टिक नहीं है, सॉरी टोटल इलास्टिक मटेरियल ये नहीं है। इट मीन्स टोटल इलास्टिक और टोटल प्लास्टिक जैसी कोई चीज नहीं होती, है ना। ये एक आइडियल कंडीशन हो जाती है किसकी, इलास्टिसिटी की। आइडियल कंडीशन कौन से हो जाती है, टोटल इलास्टिक, ठीक है। अब आ जाता है टोटल प्लास्टिक।
टोटल प्लास्टिक ऐसे मटेरियल होते हैं जिन पे हम फोर्स लगाएं तो बिल्कुल भी अपोज नहीं करते और क्या हो जाते हैं, अपनी, अ, फोर्स के डायरेक्शन में क्या हो जाते हैं, बेंड हो जाते हैं, ठीक है। जैसे हमने एक वैक्स लिया, ठीक, जैसे हमने इस कप को ही थोड़ा सा दबाया तो कप पूरी तरीके से दबा तो सही, लेकिन थोड़ी सी उसने शेप गेन कर लिया, थोड़ा सा शेप वापस बाहर की तरफ आया है, तो अल्टीमेटली क्या हो गया, ये कप बेंड तो हुआ लेकिन क्या हुआ, थोड़ा सा इसने अपोज भी करा है ना, वापस थोड़ा सा शेप गेन कर लेता है। इट मीन्स ये भी टोटल क्या नहीं है, प्लास्टिक नहीं है। अब टोटल प्लास्टिक मटेरियल कैसे होते हैं, टोटल प्लास्टिक मतलब वैक्स हो गया, ठीक है, उसके अलावा हमारी सॉइल हो गई, गीली मिट्टी हो गई, ये सब, और वैक्स और सॉइल यही सबसे ज्यादा प्लास्टिक मटेरियल होते हैं, है ना, क्योंकि ये अपना शेप वापस गेन नहीं कर पाएंगे। तो ये कौन सी प्रॉपर्टी थी, सॉलिड की पहली प्रॉपर्टी थी, जिसमें हमने देखा क्या, इलास्टिक और प्लास्टिक, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ। देखिए अगली प्रॉपर्टी आ जाती है, हम किसमें चलते हैं, इलास्टिक लिमिट में चलते हैं, है ना, लिमिट ऑफ इलास्टिसिटी। बात करें तो लिमिट ऑफ इलास्टिसिटी, अब इलास्टिसिटी की एक पर्टिकुलर लिमिट होगी ना, है ना, जिस लिमिट तक हम उसके ऊपर फोर्स अप्लाई कर सकते हैं। जैसे सिंपल सी बात करें तो हमने हमारा एग्जांपल ये ले रखा है, एक रिफिल है, तो रिफिल का एग्जांपल जो हमारा चल रहा है उसमें हमने रिफिल को जैसे एक बेंडिंग फोर्स अप्लाई करा था तो क्या हुआ था, वो अपने शेप को गेन कर रही थी, वो अपने शेप को वापस गेन कर रही थी। मैंने थोड़ा और फोर्स अप्लाई करा, वापस से उसने शेप गेन कर लिया, मतलब प्राइमरी स्टेट में बार बार आ रही। फिर हमने थोड़ा और अप्लाई करा, प्राइमरी शेप में वापस आ गई। लेकिन एक लिमिट होगी, यदि मैं बोलता हूं कि इससे ज्यादा मोड़ोगे, इससे ज्यादा मोड़ोगे तो वो प्राइमरी शेप में नहीं आ पाएगी, ठीक है। तो ये इसकी लिमिट हो जाती है, हर किसी की एक लिमिट हो जाती है जहां तक वो क्या हो सकती है, बेंड हो सकती है। इट मीन्स फोर्स, ठीक है, लिमिट, ठीक है, फोर्स की एक ऐसी पर्टिकुलर लिमिट जिस पर वो अपना शेप गेन कर ले, है ना, उसका शेप गेन कर ले, वो फाइनल लिमिट है ना, फाइनल फोर्स की लिमिट जिस पर वो अपना शेप वापस गेन कर ले, वो क्या कहलाता है, इसकी इलास्टिक लिमिट होती है। जैसे इस कप की भी कोई इलास्टिक लिमिट होगी, जैसे मैंने इस कप को लिया, थोड़ा सा दबाया और फिर वापस छोड़ दिया, देखिए इसकी एक इला-, इलास्टिक लिमिट है, थोड़ा हम इसको दबा रहे हैं तो वापस अपने शेप में आ रहा है, ये देखिए एक पर्टिकुलर शेप में वापस आ जा रहा है। यदि हम इसको पूरा दबा देंगे तो इसकी इलास्टिक लिमिट खत्म हो गई, देखिए इलास्टिक लिमिट इसकी पूरी खत्म हो गई। लेकिन ये एक टाइ-, टाइप से इलास्टिक था, पहले हमने बोला कि इतना दबाएंगे तो ठीक है शेप गेन कर लिया वापस, इतना दबाएंगे शेप गेन कर लिया, ये गेन कर लिया, लेकिन आप इससे ज्यादा दबा दिया तो ये शेप गेन नहीं कर पाएगा। जैसे ये दबा दिया तो शेप गेन नहीं कर पाया, इट मीन्स कंडीशन क्या हो गई, उसकी इलास्टिक लिमिट से खत्म हो गया।
हम उसकी इसकी बात कर देते हैं कि ये रबर है, रबर को मैं कितना खींच सकता हूं, इतना हमने रबर को खींच लिया, लेकिन क्या रबर इससे ज्यादा खिंचाएगा? तो मतलब ये इसकी मैक्सिमम लिमिट है स्ट्रेच होने की, स्ट्रेचिंग लिमिट क्या है इसकी मैक्सिमम, इससे ज्यादा कहीं पर भी खींचा नहीं पा रहा है। अब यदि मैं इसके ऊपर और ज्यादा फोर्स लगाता हूं तो ऐसे ही स्थिति बन रही है कि यहां से तो जैसे थोड़ा सा क्रैक हो रहा है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ये इसकी एकदम फाइनल लिमिट हो जाती है, ठीक है। तो वो लिमिट जहां तक कोई भी सब्सटेंस, कोई भी सब्सटेंस की बात कर रहे हैं, ऐसी लिमिट जहां तक कोई भी सब्सटेंस किसी भी एक अप्लाइड या फिर ब्रेकिंग फोर्स को क्या कर सकता है, बियर कर सकता है, उसी को क्या बोल देते हैं हम, लिमिट बोल देते हैं, लिमिट ऑफ इलास्टिसिटी, ठीक है। सिंपल सी इसको याद रखना। लिमिट ऑफ इलास्टिसिटी के बाद हम देखते हैं स्ट्रेस, स्ट्रेस और स्ट्रेन, दोनों चीजों को याद रखें। स्ट्रेस क्या होता है और स्ट्रेन क्या होता है, ठीक है। सबसे पहले, है ना, सबसे पहले हम वापस से हमारे एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। जैसे हमारे पास ये रिफिल है, ठीक है, रिफिल के ऊपर हमने क्या करा, एक फोर्स अप्लाई करा, रिफिल के ऊपर हमने एक फोर्स अप्लाई करा, तो फोर्स अप्लाई करने पर तो क्या आपके हाथ के ऊपर ये रिफिल कोई फोर्स अप्लाई नहीं कर रही है? कर रही है। जैसे मैंने इधर की तरफ फोर्स अप्लाई करा तो इस मार्कर के ऊपर या फिर मेरे हाथ के ऊपर उंगली पर एक फोर्स अप्लाई, एक फोर्स फील हो रहा है, जो किस तरफ लग रहा है, रिवर्स डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है। तो रिवर्स डायरेक्शन में लगने वाला फोर्स क्या हो जाता है हमारा, एक क्या हो जाता है, उसी को हम बोल देते हैं स्ट्रेस, ठीक है, उसी को हम क्या बोल देते हैं, स्ट्रेस बोलते हैं। जैसे फोर्स, फोर्स वन की बात करें, फोर्स वन क्या कर रहा था, अप्लाई, ये अप्लाइड फोर्स है हमारा जो हमने इसको अप्लाई कर दिया, ठीक है। दूसरा एक और फोर्स है, ठीक है, फोर्स, अब जो सेकंड फोर्स है वो किसने अप्लाई करा है, ये बॉडी ने करा है, वो किसी बॉडी ने फोर्स अप्लाई करा है, जैसे हमारी रिफिल है, ठीक है, रिफिल मतलब वो रिफिल बॉडी ने हमारा एक फोर्स अप्लाई करा है, ठीक है। तो फोर्स यदि इस डायरेक्शन में है, फोर्स वन इस डायरेक्शन में है, तो फोर्स टू क्या होगा, इसके अपोजिट डायरेक्शन में होगा, तो स्ट्रेस होगी, ठीक है। जैसे फोर्स वन क्या है, फोर्स वन को आप समझ सकते हैं एग्जाम है आपका, ठीक है, फोर्स वन क्या है, एक एग्जाम है, और फोर्स वन जब आपके ऊपर अप्लाई होगा तो उसके अगेंस्ट में आपको क्या होगा, स्ट्रेस होगा, थोड़ा सा चिंता होगी एग्जाम पास करने की, ठीक है। तो उसके अगेंस्ट में आपको जो स्ट्रेस, ठीक है, स्ट्रेस फील हो रहा है, तो ये आप किसके अगेंस्ट में कर रहे हो, एग्जाम के अगेंस्ट में कर रहे हो ना। आपको चिंता है कि एग्जाम कैसा जाएगा, मैंने कितना पढ़ा है, क्या क्वेश्चन पढ़े हुए आएंगे कि नहीं, ठीक है, तो वैसे ही हो जाएगा, तो हम स्ट्रेस में आ जाते। तो वही कंडीशन यहां पर आ रही है कि यदि किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स अप्लाई करते हैं, ऑब्जेक्ट पर फोर्स अप्लाई करते हैं, तो ऑब्जेक्ट जो रिटर्न फोर्स अप्लाई करता है, है ना, ऑब्जेक्ट उसके अगेंस्ट में या रिटर्न फोर्स जो अप्लाई करता है उसी को हम क्या बोल देते हैं, हमारी स्ट्रेस, ठीक है। देखिए यदि किसी भी ऑब्जेक्ट में, किसी भी ऑब्जेक्ट में हम फोर्स अप्लाई करते हैं, तो यदि हम बात करते हैं किसकी, स्ट्रेस की, तो उसके आगे ही आ जाती है क्या, स्ट्रेन। तो यदि हम लिमिट आ जाती है ना, यहां पर क्या है, स्ट्रेस के साथ में लिमिट चलती है। लिमिट कौन सी, limit of elasticity, limit of elasticity, elasticity की लिमिट यहां पर होती है। यदि हम इस लिमिट के अंदर ही काम करेंगे तो हमारा मटेरियल जो है इलास्टिक होगा, है ना, जो हमारा मटेरियल है वो हमेशा इलास्टिक बना रहेगा। लेकिन यदि हम बात करते हैं कि स्ट्रेस ज्यादा पड़ जाए, ठीक है, स्ट्रेस ज्यादा हो जाए, ठीक है, तो यदि स्ट्रेस की कंडीशन ज्यादा हो जाए तो क्या किसमें कन्वर्ट हो जाती है, स्ट्रेन में कन्वर्ट हो जाती है। स्ट्रेस ज्यादा हो जाए तो किसमें कन्वर्ट हो जाती है, स्ट्रेन में कन्वर्ट हो जाती है। तो स्ट्रेन क्या हो जाता है, यदि इलास्टिक लिमिट, इलास्टिक लिमिट, ठीक है, इलास्टिक लिमिट का फोर्स कितना है, एफ वन है, ठीक है, इलास्टिक लिमिट का फोर्स कितना है, एफ वन है, ठीक है। अब दूसरी कंडीशन है हमारी एफ टू की, जो हमारी किसकी आ रही है, स्ट्रेस, ठीक है, एफ टू, यदि ये दोनों बराबर होंगे तो कंडीशन क्या हो जाएगी, ये हमारा इलास्टिक में बना रहेगा, मतलब स्ट्रेस बनी रहेगी यहाँ पर, ठीक है। उसके अलावा यदि एफ वन की वैल्यू एक्सीड हो जाए किसके कंपैरिजन में, एफ टू के कंपैरिजन में, एफ टू के कंपैरिजन मतलब force applied by the man, ठीक है, force applied by the man, यदि मैं एक फोर्स अप्लाई कर रहा हूं, वो फोर्स यदि मैंने बढ़ा दिया उस ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में, तो वो कंडीशन क्या हो जाएगी, वो चली जाएगी स्ट्रेन में चली जाएगी, ठीक है, वो किसमें आ जाएगी, स्ट्रेन में। इट मींस परमानेंट, इसको हम बोलते हैं परमानेंट, परमानेंट उसके अंदर क्या हो जाएगा, शेप एंड साइज, शेप और साइज में चेंजेस हो जाएंगे। ये दोनों कंडीशन याद रखें कि यदि एक फोर्स अप्लाई करने के बाद किसी ऑब्जेक्ट के शेप एंड साइज में चेंजेस हो जाए तो हम उसको क्या बोल देते हैं, हमारा स्ट्रेन बोल देते हैं। उस चीज को क्या बोलते हैं, स्ट्रेन। जैसे ये इलास्टिक मटेरियल है, इलास्टिक मटेरियल के ऊपर मैंने एक लिमिट तक फोर्स लगाया, फोर्स लगाया, फोर्स लगाया, लेकिन मैंने इसको और ज्यादा फोर्स लगा दिया, ठीक है, और मैंने उसको क्या कर दिया, एकदम फोर्स लगा के दबाई दिया, एकदम पूरा दाब दिया। अब क्या हो गया, ये पहले क्या थी, एकदम स्ट्रेट थी और अपने शेप में वापस आ रही थी, लेकिन क्या अब ये अपने शेप में वापस आ रही है, नहीं आ पा रही है। तो नहीं आने के पीछे कारण क्या है कि यहां पर जो हो गया है, ये जो बैंड दिख रहा है आपको, ये बैंड ही क्या है, ये स्ट्रेन। ये कंडीशन क्या आ गई, इसके अंदर स्ट्रेन आ गई, देखो थोड़ा सा ब्रेक सा होने लगा है, यहां से टूटने लगा है, तो ये कंडीशन किसकी बन गई, स्ट्रेन की आ गई, तो ये टूट चुका है। अब देखो स्ट्रेन तीन टाइप की होती है, है ना, स्ट्रेन जो होती है वो तीन टाइप की होती है। सबसे पहला होता है उसकी लेंथ में, है ना, स्ट्रेन पहली कौन सी हो जाती है, उसकी लेंथ में यदि चेंजेस हो जाए। यदि मैं इस वायर को पकड़ के खींचूं, सपोज इसको हम एक वायर कंसीडर करते हैं, इस वायर को पकड़ के हमने खींचा तो हमने ऐसा खींचा, जैसे इसी को मान लेते हैं कि ये रबर है, रबर को मैंने खींचा और छोड़ दिया तो वो अपनी प्राइमरी शेप में आ गया। लेकिन यदि मैंने खींचा और बहुत समय तक, मतलब बहुत समय तक मैंने इसको ऐसे ही रखा, तो रबर आपने देखा है कि लुल हो जाता है ना, एकदम नरम सा पड़ जाता है, वो उसकी प्रॉपर्टीज को खो देता है, है ना, वो स्ट्रेचिंग वाली प्रॉपर्टी को खो देगा। तो वो कंडीशन क्या बन जाएगी कि वो उसकी लेंथ में चेंज कर देगा। सिंपल सी बात करेंगे, एक वायर पकड़ा, ठीक है, उसको हमने क्या करा, मेटल वायर को ऐसा पकड़ के ऐसा खींच दिया, तो क्या हो जाती है, उसकी लेंथ बढ़ जाएगी, एक पर्टिकुलर लिमिट से उसकी लेंथ क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। तो strain in the length of any object, strain in the length of any object, तो उसको क्या बोलेंगे, लीनियर स्ट्रेन, है ना, उसको कौन सा बोल देंगे, लीनियर स्ट्रेन बोल देंगे, ठीक है। दूसरा हो जाता है वॉल्यूम स्ट्रेन, है ना, कौन सी कंडीशन है, वॉल्यूम स्ट्रेन। जैसे इस कप के अंदर चाय आ सकती है, है ना, और चाय के अंदर आपको मजा आ सकता है, ठीक है। लेकिन यदि मैं बोलता हूं कि चाय को मैं क्या, इसको कप को क्या कर देता हूं, थोड़ा सा दबा देता हूं, जैसे मैंने कप को दबाया तो उसका क्या हुआ, शेप चेंज हो गया। इट मींस अब इसके अंदर जो चाय आने वाली है वो क्या आने वाली है, कम आने वाली है। यदि इसके अंदर चाय कम आएगी तो कंडीशन क्या बनेगी, आपको कम चाय मिलेगी, संतुष्टि कम मिलेगी, ठीक है। तो ये याद रखिए, तो वॉल्यूम में चेंजेस हो गए यहाँ पर, ठीक है। तो इसको क्या बोल देंगे, वॉल्यूम स्ट्रेन हम इसको बोल देंगे, ठीक है। लास्ट में आ जाती है हमारी तीसरी टाइप की स्ट्रेन। तीसरी जो होती है वो हमारी होती है शेप स्ट्रेन, है ना, किसकी बात कर रहे हैं, थर्ड है हमारी शेप स्ट्रेन, ठीक है। अब देखो ना तो यहाँ पर लेंथ में चेंज होंगे, ना तो यहाँ पर वॉल्यूम में चेंज होंगे, यहाँ पर किस चीज में चेंजेस आ जाएंगे, शेप में चेंज होंगे। जैसे एक स्क्वायर है मेरे पास, एक स्क्वायर है, अब स्क्वायर को मैं क्या कर दूं, स्क्वायर को मैं यहां से कट कर दूं तो ये क्या हो जाएंगे, दो अलग-अलग शेप के ट्रायंगल्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एक हिस्सा ये रहा और एक हिस्सा यहीं से कन्वर्ट हो जाएगा, एक हिस्सा ये रहा, ये दूसरा हिस्सा आ गया, तो दो हिस्से में कन्वर्ट हो गया। इट मीन्स क्या करा हमने, उस पर कुछ फोर्स अप्लाई करे और उससे क्या हुआ, हमने उसको तोड़ दिया और तोड़ के हमने क्या कर दिया, उसके शेप में चेंजेस कर दिए। तो इसी को हम क्या बोलते थे, शेप स्ट्रेन बोल देते हैं। ये शेप में क्या हो गया, स्ट्रेन आ गई, तो शेप स्ट्रेन यहाँ पर हो जाता है, ठीक है। ये तीसरा टाइप था हमारे स्ट्रेन का। देखो पहला चेंज क्या होता है, इसको लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन भी बोलते हैं। कौन सी, लेंथ में चेंज को लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन भी बोलते हैं, ठीक है। दूसरा volume strain, volume strain it means क्या हो जाएगा, वॉल्यूम में चेंजेस आ जाएंगे। शेप स्ट्रेन इट मींस क्या हो जाएगा, वॉल्यूम और लेंथ तो क्या होगी, ठीक ठाक रहेगी, वॉल्यूम और लेंथ क्या हो जाएगी, ठीक ठाक रहेगी, लेकिन उसके शेप में चेंज हो जाएगा। जैसे यदि मैं क्या लेता हूं, एक स्फीयर लेता हूं, उसको क्या कर देता हूं, बीच में से काट देता हूं, ठीक है। तो पहले तो ये बॉल थी उसके बाद क्या बन गई, कटोरे बन गई, दो कटोरे बन गई, तो ये क्या हो गई, उसके शेप में चेंज हो गया। तो कंडीशन क्या हो जाएगा, इसमें जितना पानी आता था टोटल वो इन दोनों में मिलाकर आ सकता है, हाँ आ सकता है। क्या इसके वॉल्यूम में चेंजेस हुआ? नहीं। क्या इसके लेंथ में चेंज हुआ? नहीं। तो इसलिए हम इसको क्या बोलते थे, शेप स्ट्रेन बोल देते हैं, ठीक है। तो ये क्या था, स्ट्रेस एंड स्ट्रेन, ठीक है। स्ट्रेस और स्ट्रेन के बारे में आपको जान के रखना है, ये हमारी इंपॉर्टेंट थिंग है, ठीक है। अब क्या हो जाता है, आगे की तरफ आते हैं हम, ठीक, आगे आ जाते हैं हुक्स लॉ, ठीक है। हुक्स लॉ जो है वो सॉलिड्स के लिए दिया गया। हुक्स लॉ किसके लिए दिया गया, सॉलिड के लिए दिया गया, ठीक है। सॉलिड के लिए क्या दिया, अप्लाइड फोर्स, ठीक है, applied force is equal to applied force जो है उतना ही किस, किस, किसके बराबर होगा, स्ट्रेन, है ना। उसमें जितनी स्ट्रेन आती है वो अप्लाइड फोर्स क्या हो जाएगा, उसी स्ट्रेन के बराबर होगा। जो अप्लाइड फोर्स है किसी भी ऑब्जेक्ट में वो किसके बराबर होगा, उसमें जो स्ट्रेन आ रही है उसी स्ट्रेन के बराबर होगा। ये दोनों चीजें याद रखें कि आपने जितना फोर्स अप्लाई करा है, जैसे मैंने इसके ऊपर फोर्स अप्लाई करा तो मैंने जितना इतना फोर्स अप्लाई करा तो इतनी स्ट्रेन आई इसके अंदर, मैंने इतना फोर्स अप्लाई करा तो इसके अंदर और चुप गया, मैंने इसको पकड़ के एकदम ऐसा दबा सा दिया तो एकदम अब क्या हो गया, स्ट्रेन और ज्यादा बढ़ गई। यदि मैं इसको और मोड़ देता हूं कहीं से तो और ज्यादा स्ट्रेन आ गई, ठीक है। तो फोर्स के ऊपर ही डिपेंड कर रही है कि हमारी स्ट्रेन कितनी आ पा रही है, ठीक है। अब क्या हो जाता है कि यहां से अब हम इस किसको इधर ले आते हैं, यहां पर ले आते हैं स्ट्रेन को, तो क्या हो जाएगा फोर्स, ठीक है, फोर्स डिवाइडेड बाय स्ट्रेन। अब इस तरफ क्या बचेगा, इस तरफ एक कांस्टेंट बचेगा, उसको हम क्या बोलते थे, इलास्टिसिटी कांस्टेंट। इसको हम क्या बोल देंगे, इलास्टिसिटी का के लिए हमने एक कांस्टेंट ले लिया, ठीक है। इसी को हम क्या बोल देते हैं, इलास्टिसिटी कांस्टेंट या फिर मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी। क्या बोल दिया हमने इसको, modulus of elasticity. Elasticity modulus क्या हो जाता है, force applied on any object, force applied on any object and strain, ठीक है। It is the ratio of force applied on any object and the strain in the object, ठीक है। स्ट्रेन के ऊपर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ना ये, ठीक है। क्या है, फोर्स जो अप्लाई कर रहे हैं वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, स्ट्रेन के। और जैसे ही हम इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के साइन को हटाते हैं, ठीक है, तो क्या हो जाता है, यहाँ पर एक कांस्टेंट आ जाता है, जिस कांस्टेंट को क्या बोलते हैं हम, ई बोल देते हैं, ठीक है। अब हम एस को उधर ले जाते हैं, स्ट्रेन को उधर ले जाते हैं, force upon strain is equal to E. तो ये ई क्या है, यही है मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी, ठीक है। तो इसको याद रखें कि हुक्स लॉ क्या बोलता है। हुक्स लॉ किसके लिए दिया गया है, सॉलिड्स के लिए दिया गया है ना। किसी भी ऑब्जेक्ट पर अप्लाइड फोर्स और उसके अंदर प्रोड्यूस होने वाले स्ट्रेन के ऊपर जो फॉर्मूला था वही क्या हमारा था, ये हमारा हुक्स लॉ, ठीक है। अब आगे की तरफ चलते हैं, ये तो हमारा हो गया हुक्स लॉ।
ठीक, अब आ जाते हैं हम किसमें, हमारी एक लास्ट टर्म यहाँ से बच के आ रही है, ठीक है, यहाँ से आके आ रही है breaking stress, breaking stress, breaking stress, ठीक है। इसको आपके ऐसा समझ में समझ के रखो, ये रिश्तेदार है, है ना, ये क्या है आपके रिश्तेदार है जो बार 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 आपको बोल बोल कर क्या कर देंगे, आपको तोड़ देंगे कि तुमसे ना होगा, तुमसे ना हो पाएगा, तुमसे ना हो पाएगा, ठीक है। यही वो रिश्तेदार है और यही क्या है, ब्रेकिंग स्ट्रेस। और यदि ब्रेकिंग स्ट्रेस तक हम यदि लेवल तक पहुँच जाते हैं तब हम क्या हो जाते हैं, हमारे शेप में चेंज तो आता ही है, है ना। यदि सबसे पहले कंडीशन क्या होती है, हम इलास्टिक होते हैं, ठीक है, इलास्टिक होते हैं, इलास्टिक होते हैं तो कंडीशन किसकी पड़ जाती है, स्ट्रेस की, कि हमारा एग्जाम का जितना प्रेशर है उतना स्ट्रेस तो हम डाल रहे हैं, मतलब अपोजिट फोर्स। फोर्स क्या है, इधर से जो फोर्स लग रहा है उसके अगेंस्ट में हम फोर्स तो लगा रहे हैं, ठीक है। लेकिन यदि ये वाला फोर्स ज्यादा हो जाता है, ठीक है, जो हमारी इलास्टिक लिमिट है उससे ज्यादा फोर्स हो जाता है, तो हमारी क्या आ जाती है, इलास्टिक लिमिट। इलास्टिक लिमिट से यदि ज्यादा फोर्स आ जाता है तो हम क्या बोल देते हैं, स्ट्रेन। क्या हो गया, स्ट्रेन आ गई, ठीक है। यदि स्ट्रेन आ जाती है तो हम हमारा शेप एंड साइज चेंज कर लेते हैं, है ना, हमारा शेप एंड साइज चेंज कर लेते हैं कि हम रिश्तेदारों से क्या हो जाते हैं, चुप हो जाते हैं, और हम क्या बोलते हैं, हम तो कुछ ना सुनेंगे, इधर से घुसड़ेंगे इधर से निकालेंगे, ठीक है। तो कंडीशन क्या हो जाएगी, हम किसमें आ चुके हैं, हम न्यूट्रलाइज स्टेट में आ चुके हैं, ठीक है, हमने स्ट्रेन गेन कर ली, ठीक है, हमने शेप चेंज कर लिया। अब कंडीशन क्या हो जाती है, ब्रेकिंग स्ट्रेस। जब बार बार बोला जाता है, बोला जाता है, बोला जाता है, तो एक समय पे आप टूट जाते हैं और बोलते हैं कि हमको ना करना है, हमसे ना हो पाएगा, तुम बोल रहे थे ना हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, हमको यहाँ तक तो नहीं जाना है, लेकिन सॉलिड्स में ऐसा होता है, ठीक है। जैसे ये एक पेन, ठीक है, अब इस पेन के ऊपर मैं एक फोर्स लगाऊँगा, ठीक है, एक फोर्स लगता जा रहा है, एक फोर्स अप्लाई होता जा रहा है, लेकिन एक कंडीशन ऐसी आएगी कि ये मा-, इस, ये अपनी कंडीशन को त्याग देगा, ठीक है, अपनी स्ट्रेस को, और ये क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। ये अब जब ब्रेक हुआ, जिस लेवल पर ब्रेक हुआ उसके पहले एक आवाज आई थी, चट्ट कर गए, है ना, आवाज आई थी थोड़ी सी, वो क्या थी, इसकी लिमिट थी, वो क्या चीज थी, इसकी लिमिट थी, और लिमिट से ज्यादा ही फोर्स आ गया तो क्या हो गया, स्ट्रेन, और लिमिट से ज्यादा और ज्यादा फोर्स आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, ब्रेकिंग स्ट्रेस। ऐसा स्ट्रेस, और स्ट्रेस अल्टीमेटली क्या है, फोर्स है, स्ट्रेस क्या है, फोर्स है। ऐसा स्ट्रेस आ गया उसके ऊपर कि वो क्या हो गया, पूरी तरीके से क्या हो गया, पूरी तरीके से ब्रेक ही हो गया, मतलब टूट टूट गया, तो हम उसको क्या बोल देंगे, स्ट्रेस बोल देंगे, ठीक है। तो इलास्टिसिटी हो गई हमारी, इलास्टिसिटी से हमने एक और चीज समझी, प्लास्टिसिटी।
इलास्टिसिटी, प्लास्टिसिटी, हमने देखा स्ट्रेस, <coughs> फिर हमने देखा स्ट्रेन, स्ट्रेन के हमने टाइप देखे लीनियर, फिर हमने देखा वॉल्यूम, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल भी इसको बोलते हैं, लीनियर लॉन्गिट्यूडनल, वॉल्यूम देखी हमने, फिर शेप में हमने देखी, फिर स्ट्रेस से हमने क्या देखा, हुक्स लॉ, हुक्स लॉ हमने देखा, ठीक है। और आखिरी हमने, हमने देखी क्या, ब्रेकिंग स्ट्रेस, ऐसा स्ट्रेस जो क्या कर देता है, तोड़ के रख देता है, उसी को हम क्या बोल देते हैं, ब्रेकिंग स्ट्रेस हो जाती है, ठीक है। अब कंडीशन आ जाती है कि यहाँ पर आ जाता है एक यंग्स मॉड्यूलस, ठीक है, यहाँ पर एक छोटा सा एक और पॉइंट हमारे सामने आ जाता है जिसको हम क्या बोल देते हैं, यंग्स मॉड्यूलस, ठीक है। यंग्स मॉड्यूलस क्या हो जाता है, ratio of stress and strain, है ना, ratio of stress and strain, ठीक है। स्ट्रेस और स्ट्रेन का जो रेशियो होता है उसी को क्या बोल देते हैं, यंग्स मॉड्यूलस, यंग्स मॉड्यूलस, ठीक है। यंग्स मॉड्यूलस क्या बोलता है, स्ट्रेस और स्ट्रेन का जो रेशियो होता है उसी को हम क्या बोल देते हैं, यंग्स मॉड्यूलस बोलते हैं। तो ये सिंपल सा ऐसा पूछा जाता है कि यंग्स मॉड्यूलस क्या होता है, ठीक है। अब कंडीशन ये हो जाती है कि जो स्ट्रेस है वो स्ट्रेस क्यों आ रहा है, क्योंकि फोर्स अप्लाई हो रहा है। स्ट्रेन क्यों हो रहा है, क्योंकि लिमिट से पार हो गया, ठीक है। हुक्स लॉ से अलग रखना है इसको, हुक्स लॉ से अलग है जो हमने फोर्स अप्लाई करा है और वो जो स्ट्रेन आ रही है, फोर्स और स्ट्रेन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बता रहा है वो, ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन। ये क्या था, हुक्स, ये हुक्स था, ठीक है। ये क्या है, यंग्स मॉड्यूलस। यंग्स मॉड्यूलस किस किस के बारे में बताता है, स्ट्रेस और स्ट्रेन, ठीक है। अब जो स्ट्रेस होगा, है ना, स्ट्रेस होगा वो तो अल्टीमेटली क्या है, एक फोर्स के फॉर्म में है, और स्ट्रेन जो है वो अलग-अलग टाइप की हमने तीन स्ट्रेन देखी, ये तीनों स्ट्रेन्स को हम यहाँ पुट करेंगे, है ना। तो पहली कौन सी आ जाएगी, लॉन्गिट्यूडनल या लीनियर, फिर कौन सी आ जाएगी वॉल्यूम, फिर देन आ जाएगी हमारी कौन सी आ जाएगी शेप एंड साइज वाली। तीनों को हम यहाँ पर पुट करेंगे और यहाँ से हमारी अलग-अलग वैल्यूज निकल के आएगी, ठीक है। तो ये हमारा सेक्शन बन जाता है किसका, यंग्स मॉड्यूलस का। और सॉलिड्स की प्रॉपर्टीज हमारे पास इतनी ही थी, बस सॉलिड की इतनी ही प्रॉपर्टीज हमारे पास में थी, है ना। तो इन सब जितने भी हमने टॉपिक कवर कर रहे हैं, है ना, इन सब टॉपिक्स को आप करते चले, लिखते भी चले, उनके साथ में देखते भी चले कि कौन-कौन से सेक्शन हमारे आ रहे हैं। 3 मार्कर, 5 मार्कर, 11 मार्कर पर भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो बने रहिए इसी साइंस के प्लेटफॉर्म के साथ में। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय श्री महाकाल, जय रंजीत, नमस्कार।